हाव रूफिक्स वान प्लास नोट टू एप पर्मिशन एर्र प्रॉब्लम नमस्कारों सुस्वागर अब सभी का तिकराच यूट्व चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि आप जो है कैसे अपने वान प्लास की डिवाइस में एप पर्मि करने से पहले करने से अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकुन को क्लिक करें अगर आप आप पैसा कामाना चाहते तो वीडियो डिस्क्रिप्षिन पर आपको लिंक मिल जाएगा किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग प्रावर में ट्वीटर पर फॉलो करके मेसेज कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं तो दोस्तों एप परमिशन एरर टाप होते हैं जब आपके एप में बग आ जाते हैं तो आपको क्या करना चाहिए ठीक है तो आपको वह जाके सर्च करना है प्लेश्टोर में जैसे कि मानने जी मेरे पास माई एर्टल एप भी है या पर वाटसब्स इंस्सेग्रम फेस्बूक किसी कभी एप हो सकते परमिशन एरर तो पहले आपको अपडेट करना है एप को अपडेट करने के बाद आप च कि अपने लेगा यहां पर एपस एंड नौडिफिकेशन ठीक है तो उसमें जाए उसमें जाने के बाद सी अल एपस पर क्लिक कीजे उस एप को ऑपेण कीजे जिस एप का परमिशन पर एरर हो तो उस एप पे जाने के बाद आपको इस तो रेच उस अप्शन बड़ करना है क्लियर इस तो एज पर क्लिक करना है उसके बाद OK जो बटने उसमें auxiliary कर देना है ठीक है जैसे OK होगा तो आपके जो सारे डेटा है वो ख्लियर हो जाएगा and andards जाकी चेक करें आपके permissions को यहाँ पर सारे के सारे अलाव कर दीजें complete ठीक है तो सारे जो permission से आपका यहाँ पर इस तरीके से अलाव होना चाहिए तो चाहें दोस्तों आपके एप ठीक है Instagram Facebook WhatsApp जो भी है आप इस solution को follow कर सकते हैं यहाँ पर दोस्तों लिखा हुए रिमूफ परमिशन इफ एप इजन्ट यूस तो आपको यह सेटिंग नहीं करना है ठीक है इस सेटिंग को बन करके रखना है अगर यह सेटिंग इनेबल रहेगा तो आपके एप परमिशन पर प्रॉब्लम आते रहेगा ठीक है तो यह solution को follow करें आपका problem solve हो जाएगा बाइ इनी चांस अगर आपको यह problem आते रहते तो आपको क्या करना है मोबाइल को एक बार सेफ मोट पर रिबूट कर लिजिए पाउर बटन पर प्रेस अनौल कीजिए पाउर ऑफ के जो बटन है उसमें दो सेकंड टेप करके राखिए आपको मिलेगा रिबूट सेफ मोट ओके करके रिबूट कर दीजिए ठीक है और सारे साथ दोस्तों अगर आपके मोबाइल सोफवेर अपडेट नहीं है तो सिस्टेम पर जाके सिस्टेम अपडेट कर दे और मोबाइल सोफवेर अपडेट कर दीजिए आपके problem solve हो जाएगा तो इस तरह के से दोस्तों आप solve कर सकते हैं अगर दोस्तों फिर भी आपका एप जो है misbehave करते तो उस एप को uninstall करके reinstall कीजिए ठीक है तो यह करने से आपका एप permission error fix हो जाएगा उमिद करते हैं दोस्तों आपको यह वीडियो पसेने होगा thanks for watching